हेलो नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं GT VS SRH के बीच के मैच के 10 ड्रीम इलेवन के विनिंग टीम्स आपको सीधे प्रीव्यू करके दिखाने वाला। जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया है, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। ऑफकोर्स अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो नीचे भी क्रिएट टीम का ऑप्शन मिलता है और my team पर जाके भी आप क्रिएट टीम कर सकते हैं। इनफैक्ट यहाँ पे जाके क्रिएट टीम करना थोड़ा आसान है क्योंकि मल्टीपल्स टीम अगर बनाएंगे तो आपको ज़्यादा झंझट नहीं रहेगा। तो आप देख सकते हैं ऑलरेडी मैं वहाँ पे 10 टीम्स बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको प्रीव्यू करके दिखाऊंगा किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना, कैप्टन वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को लंबा नहीं खींचते, शुरू करते हैं। My team पर क्लिक करते हैं, पहली टीम को प्रीव्यू करके दिखा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे टीमें बनाना काफ़ी मुश्किल था, लेकिन काफ़ी मशक्क़त के बाद मैंने ये 10 टीमें बनाई हैं। पहली टीम में रिद्धिमान साहा और हेनरिक क्लासेन दोनों को मैं लूँगा क्योंकि दोनों अच्छे खासे फॉर्म में और बढ़िया बैटिंग कर रहे हैं। उसके बाद डेविड मिलर, अभिषेक शर्मा, शुभमन गिल और अब्दुल समद, चार अच्छे बैट्समैन मैंने लिए हैं जो कि अच्छे खासे बैटिंग कर रहे हैं और अच्छे खासे आपको पॉइंट दिला सकते हैं। विजय शंकर, एडम मरक्रम और हार्दिक पांड्या तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर है, बैटिंग तो अच्छी कर ही लेते हैं, साथ ही साथ गेंदबाजी भी कर सकते हैं। हालांकि विजय शंकर को गेंदबाजी का अभी तक चांस नहीं मिला, लेकिन बैटिंग काफ़ी ज़बरदस्त की है उन्होंने अभी तक। उसके बाद राशिद खान सबसे ज़्यादा विकेट लेकर पर्पल कैप उनके पास है और मयंक मार्कंडे ये भी काफ़ी बढ़िया विकेटें ले रहे हैं, तो इसीलिए इन दोनों को इस टीम में ले रहा हूँ ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फायदा हो, आप ग्रैंड लीग जीत सके या फिर अच्छी खासी अर्निंग कर सके। ऑफकोर्स पहली टीम का कैप्टन मैं हार्दिक पांड्या को और मार्करम को वाइस कैप्टन बनाऊंगा क्योंकि दोनों बैटिंग भी कर सकते हैं और दोनों गेंदबाजी भी कर सकते हैं। हाँ, हार्दिक पांड्या हर हाँ, हम हंड्रेड परसेंट गेंदबाजी लेते हैं, एक दो और कम से कम मरक्रम कभी लेते हैं कभी नहीं लेते, तो यहाँ पर इसीलिए पांड्या को कैप्टन और मरक्रम को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। कुल मिला के मैं कहीं ना कहीं मरक्रम को भी कैप्टन बनाऊंगा, लेकिन अभी फ़िलहाल इस टीम में इनको वाइस कैप्टन ही रखूँगा। कुल मिला के टीम अच्छी है, ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिए, स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिए, बड़ी लीग के लिए यूज़ कीजिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं, कोई भी दिक्कत नहीं। फिर भी अगर आप चाहे तो ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए ही यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए आप यूज़ करना चाहे तो ज़रूर कर सकते हैं। इस टीम को क्लोज करते हैं, दूसरी टीम दिखा देता हूँ किस तरह से बनाई। रिद्धिमान साहा और हेनरिक क्लासेन दोनों फिर से इस टीम में रहने वाले हैं, लेकिन बैटिंग में अभिषेक शर्मा, शुभमन गिल और अब्दुल समद तीन ही बल्लेबाज रखूंगा मैं। उसके बाद फिर से तीन ऑलराउंडर विजय शंकर, एडम मरक्रम और हार्दिक पांड्या फिर से मेरे पास रहेंगे। गेंदबाजी में मैं भुवनेश्वर कुमार, शम्मी और नटराजन तीनों ज़बरदस्त बॉलर है और अच्छी खासी विकेटें मिल सकती है इन तीनों को, तो इसीलिए तीनों को साथ में लिया हूँ। पिछली टीम में मैंने इनमें से कुछ को नहीं लिया था। कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है दोस्तों और काफ़ी अलग भी है, लेकिन इस टीम का कैप्टन मैंने शुभमन गिल को बनाया है, ओपनिंग के लिए आते हैं जीटी के लिए, तो अभी तक इस सीरीज़ में रन भी अच्छे बनाए तो इसीलिए इन पर आप भरोसा कर सकते हैं, एज अ कैप्टन इनको चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद अभिषेक शर्मा भी पिछले कुछ मैचेस में काफ़ी मैचेस अच्छा खेल रहे हैं, ओपनिंग के लिए आ रहे हैं ये भी एस आर एच के लिए, तो इसीलिए इन पर भी आप एज अ कैप्टन या वाइस कैप्टन ज़रूर भरोसा कर सकते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है, ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे, बड़ी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करने में कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए दोस्तों, काफ़ी बढ़िया टीम है, इसे भी क्लोज कर लेते हैं और तीसरी टीम दिखा देता हूँ किस तरह से बनाई है। तीसरी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर थोड़ा हटके सोच रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ रिद्धिमान शाह के साथ जा रहा हूँ as a wicket keeper. Heinrich Klaasen को मैं यहाँ पर ड्रॉप कर रहा हूँ, थोड़ा रिस्की है लेकिन फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, क्योंकि अगर हो सकता है हेनरिक क्लासेन पिछले दो तीन मैचेस में काफ़ी बढ़िया खेल रहे, हो सकता है कल की मैच अच्छा ना खेले तो आप उनको छोड़ रहे हैं, काफ़ी कम लोग रहेंगे जो इनको छोड़ेंगे, तो इसीलिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। इसके अलावा मेरे पास डेविड मिलर, राहुल त्रिपाठी, अभिषेक शर्मा, शुभमन गिल, अब्दुल समद, पांच ऐसे बैट्समैन हैं जो कि काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर रहे हैं और काफ़ी अच्छी खेल सकते हैं। इसमें राहुल त्रिपाठी का परफॉर्मेंस ठीक ठाक ही कहूँगा, अभी तक कुछ भी खास नहीं है, लेकिन फिर भी उनको टीम में ज़रूर रखिएगा, हो सकता है कल ये ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस करे। मार्करम को इस टीम में रखूँगा और हार्दिक पांड्या को इस टीम में रखूँगा। तीसरा ऑलराउंडर यहाँ पर मैं नहीं लूँगा, विजय शंकर को मैं यहाँ पर ड्रॉप करने वाला हूँ। इसके बाद मोहम्मद शमी काफ़ी विकेटें ले रहे हैं, रशीद खान जैसे कि आपको बता चुका हूँ, और पर्पल कैप है उनके पास, सबसे ज़्यादा विकेट ले चुके हैं। और फारूकी को भी मैं इस टीम में ज़रूर रखूँगा, इन्होंने भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया, हालांकि इनको काफ़ी कम चांस मिले हैं, फिर भी इनका परफॉर्मेंस इतना बुरा नहीं कि आप इनको ना ले। इस टीम का कैप्टन मैं मार्करम को बनाऊंगा, तो वही रिद्धिमान शाह को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। मार्करम भी काफ़ी बढ़िया क्रिकेट खेलते हैं, अच्छी बैटिंग करते हैं और ज़रूरत पड़ने पर गेंदबाजी भी कर सकते हैं। और रिद्धिमान शाह अच्छी बैटिंग करी है उन्होंने एक मैच में तो काफ़ी ज़बरदस्त एट्टी प्लस रन बनाए थे, तो वही कीपिंग के भी एक्स्ट्रा पॉइंट देंगे, बैटिंग के साथ साथ स्टंपिंग, रनआउट या कैचिंग के पॉइंट भी देंगे, तो इसीलिए इन पर भी आप भरोसा कर सकते हैं एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन ज़रूर इनको चूज़ कर सकते हैं। कुल मिला के यहाँ पर आपके पास पाँच बल्लेबाज है, तीन बल गेंदबाज है, दो ऑलराउंडर है, एक अच्छा कीपर है, तो अच्छी खासी टीम है। लेकिन हेनरिक क्लासेन को ड्रॉप किया है, थोड़ा रिस्क है, तो इसलिए अगर आप चाहे तो इस टीम को हंड्रेड परसेंट ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए तो यूज़ ज़रूर कीजिएगा, लेकिन स्मॉल लीग के लिए यूज़ करनी नहीं करनी मैं आप पर छोड़ता हूँ, क्योंकि यहाँ पर आ, मुझे लगता है कि ग्रैंड लीग के लिए तो अच्छी है, बड़ी लीग के लिए भी अच्छी है, स्मॉल लीग के लिए थोड़ी सी रिस्की ज़रूर है। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और चौथी टीम देख लेते हैं किस तरह से बनाई है। चौथी टीम की बात करूँ तो रिद्धिमान शाह है, हेनरिक क्लासेन है, जी फिलिप्स को मैंने अभी तक एक भी टीम में नहीं लिया था, तो यहाँ पे ज़रूर ले लूँगा क्योंकि ये भी अच्छे खेलते हैं। एक मैच में इन्होंने आठ नौ गेंदों में पच्चीस कुछ तो भी पच्चीस के आसपास रन बनाए थे और मैच का रुख ही पलट दिया था, इसी वजह से इनको भी कहीं ना कहीं लेना काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है। उसके बाद बैटिंग में डेविड मिलर, अभिषेक शर्मा और शुभमन गिल, ये तीन ही बल्लेबाज रहेंगे। सबसे बड़ी बात तो ये है कि यहाँ पर हार्दिक पांड्या को छोड़ के ऑलराउंडर में किसी को नहीं लेना चाहता हूँ। अगर आप चाहे तो मरक्रम को फिर से ले सकते हैं, लेकिन मैं उनको ड्रॉप करूँगा क्योंकि इनका भी परफॉर्मेंस अगर देखा जाए तो पिछले कुछ मैचेस में कुछ खास नहीं रहा।
इसके बजाय अगर भुवनेश्वर कुमार, मोहम्मद शमी, राशिद खान, टी नटराजन, इस तरह से चार गेंदबाज अगर हम लेते हैं और ये दो दो भी विकेट ले लेते हैं ना दोस्तों, तो आपको ग्रैंड लीग ज़रूर जिता सकते हैं और काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं। तो इसीलिए मैं थोड़ी अलग और हट के टीम बना रहा हूँ। कुल मिला के अच्छी खासी टीम है। कैप्टन की बात करूँ तो हेनरिक क्लासेन काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं। पिछली टीम में मैंने इनको ड्रॉप किया था, लेकिन इस टीम में मैं उनको कैप्टन बनाऊंगा, क्योंकि दोस्तों अगर ये सक्सेस हो गए और इनको कैप्टन आप बना देते तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। डेविड मिलर को इनके साथ वाइस कैप्टन बनाऊंगा, ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है और अच्छी खासी हिटिंग भी कर सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पर रुक के भी खेल सकते हैं, तो इसीलिए इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फायदेमंद रहेगा। ऑफकोर्स इस टीम को मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीगों के लिए सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूंगा। फिर भी अगर आप चाहे तो यूज़ करना चाहे तो कर सकते हैं, फिर लेकिन सोच समझ के यूज़ कीजिएगा। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और पांचवी टीम देख लेते हैं किस तरह से बनी है। पांचवी टीम में फिर से रिद्धिमान शाह और फिलिप्स को ले रहा हूँ, फिर से क्लासेन को ड्रॉप कर रहा हूँ। हाँ, थोड़ा फिर से रिस्क ज़रूर कहूँगा, लेकिन हो सकता है कल क्लासेन अच्छा ना खेले, तो इसलिए एक आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं। इस बार डेविड मिलर, अभिषेक शर्मा, शुभमन गिल और अब्दुल समद, चार बल्लेबाज फिर से रहेंगे। ऑलराउंडर में मरकम, हार्दिक पांड्या फिर से रहेंगे। गेंदबाजी में Mohammed Shami, Rashid Khan, T Natarajan, yorker specialist भी कहा जाता है इनको, और डेथ ओवर्स में भी काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी करते हैं, तो इसीलिए टी नटराजन को मैं ज़्यादा जगहों पे ले रहा हूँ। फिर भी अगर आप चेंजेस करना चाहें तो ज़रूर कर सकते हैं। कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम है और इस टीम का कैप्टन मैं रशीद खान को बनाऊंगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा विकेटें अब तक ले चुके हैं, तो इसीलिए इन पर भरोसा कर सकते हैं। एज ए कैप्टन आप इनको चूज़ कर सकते हैं। और अब्दुल समद को मैं वाइस कैप्टन बनाऊंगा। इन्होंने पिछले कुछ मैचेस में काफ़ी इंप्रेसिव बैटिंग की है, हालांकि ज़्यादा बड़ा स्कोर नहीं कर पाए क्योंकि थोड़ा लेट आते हैं, हिटर बॉल के यूज़ कर किया जाता है उनको, तो इसीलिए इनको ज़्यादा चांस नहीं मिलता, लेकिन फिर भी रन अच्छे बनाए हैं पिछले कुछ मैचेस में, कंसिस्टेंटली तीस तीस या उससे ज़्यादा ही रन बना रहे, तो इसीलिए यहाँ पर आप इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन दोनों बना सकते हैं। इस टीम को आपको ग्रैंड लीग या बड़ी लीगों के लिए तो यूज़ करना ही करना है, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करेंगे तो भी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं लग रहा है, फिर भी आप सोच समझ के यूज़ कीजिएगा। काफ़ी अच्छी टीम है दोस्तों, इसे भी क्लोज करते हैं और छठी टीम किस तरह से बनी है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। छठी टीम में मैं फिर से हेनरिक क्लासेन को ले रहा हूँ, यहाँ पर रिद्धिमान शाह को ड्रॉप कर रहा हूँ, फिलिप्स को भी ड्रॉप कर रहा हूँ। हालांकि मुझे लगता है क्लासेन को यहाँ पर अकेले को लेना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, क्योंकि क्लासेन काफ़ी ज़्यादा स्ट्राइक रेट से अच्छी खासी बैटिंग कर रहे हैं, तो इसीलिए यहाँ पर इनको अकेले को मैं ले रहा हूँ। इसके बाद डेविड मिलर, राहुल त्रिपाठी, अभिषेक शर्मा और शुभमन गिल, चार बैट्समैन फिर से मेरे पास है जो कि काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर सकते हैं। मरक्रम और हार्दिक पांड्या फिर से दो ऑलराउंडर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं। और मोहम्मद शमी, राशिद खान, मयंक मार्कंडे और फारूकी, इस तरह से चार गेंदबाज जरूर लिए, लेकिन थोड़े पिछली मतलब पिछली टीम में जो चार गेंदबाज लिए थे वो अलग थे और ये चार गेंदबाज अलग थे, मतलब कुछ सेम है लेकिन कुछ अलग चेंजेस किए मैंने, क्योंकि ये भी काफ़ी बढ़िया गेंदबाज है, ज़रूर आपको अच्छे खासे पॉइंट दिला सकते हैं और आपको ज़रूर ग्रैंड लीग जिता सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग करा सकते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर मैं चार गेंदबाज, चार बल्लेबाज, दो ऑलराउंडर और एक कीपर के साथ जा रहा हूँ। कुल मिला के अच्छी खासी टीम है। कैप्टन की बात करूँ तो अभिषेक शर्मा काफ़ी इंप्रेसिव खेल रहे हैं, ओपनिंग के लिए आते हैं, तो इसीलिए इनको कैप्टन बना रहा हूँ। हार्दिक पांड्या को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। यहाँ पे जरूर कहूँगा उल्टा करना चाहे तो कर सकते हैं, हार्दिक पांड्या को कैप्टन और अभिषेक को वाइस कैप्टन बना सकते हैं, क्योंकि हार्दिक पांड्या वो गेंदबाजी भी करते हैं और बल्लेबाजी भी करते हैं। लेकिन अभिषेक शर्मा को मैं रहने दूंगा क्योंकि इनको भी ओपनिंग के लिए आ रहे हैं तो तब से थोड़ा कॉन्फिडेंस नज़र आ रहा है, अच्छी बैटिंग कर रहे हैं, हो सकता है कल ये बड़ा स्कोर करे, तो इसीलिए इनको कैप्टन ही रखूंगा मैं और हार्दिक पांड्या को ही कहीं ना कहीं दूसरे टीमों में कहीं ना कहीं कैप्टन बनाने की कोशिश करूंगा। कुल मिला के अच्छी खासी टीम है, ग्रैंड लीग बड़ी लीग के लिए तो यूज़ करना ही करना है, स्मॉल लीग के लिए भी मैं मुझे लगता नहीं कि कोई रिस्क है, कोई मतलब ख़राब टीम है। मुझे लगता है ग्रैंड लीग के साथ साथ स्मॉल लीग के लिए भी बड़ी अच्छी टीम है और बड़ी लीग ज़रूर इस पे टीम पे भी लगा सकते हैं। कुल मिला के इस टीम को भी क्लोज करते हैं और सातवीं टीम देख लेते हैं किस तरह से बनाई है। सातवीं टीम की बात करूँ तो रिद्धिमान साहा, क्लासेन और ए सिंह। ए सिंह ये भी एक अच्छा खासा प्लेयर है दोस्तों, पिछले दो या तीन मैचेस से खेल रहे हैं, उनको चांस मिला है और तीन मैचेस में इनको चांस मिला अभी तक पूरी सीरीज़ में। एक मैच काफ़ी दिनों पहले मिला था और पिछले दो मैचेस तीनों में इन्होंने थर्टी प्लस ही रन बनाए हैं, काफ़ी अच्छा स्ट्राइक रेट रखा है, तो इसीलिए इनको भी मैं एक, एक टीम में ही ले रहा हूँ, लेकिन आप ज़्यादा टीमों में भी ज़रूर ले सकते हैं। इसके बाद डेविड मिलर, अभिषेक शर्मा, शुभमन गिल, अभिनव मनोहर भी पिछले कुछ मैचेस से ठीक ठाक परफॉर्मेंस नहीं कर रहे, लेकिन उससे पहले उनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा था, तो इसीलिए इनको भी कहीं ना कहीं लेना ज़रूरी है। एक या एक टीम में या उससे ज़्यादा भी टीमों में आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं एक ही टीम में शायद ट्राई करूंगा, आगे देखते करता हूँ नहीं करता हूँ, मुझे लगता नहीं मैंने किया है, फिर भी इस टीम में ज़रूर रखूँगा। अब्दुल समद भी रहेंगे मेरे पास। उसके बाद मरक्रम और हार्दिक पांड्या दोनों फिर से रहेंगे। गेंदबाजी में मेरे पास एक ही ऑप्शन बचा था तो वो मैं रशीद खान को ही लूँगा, आप चाहे तो किसी और को भी ले सकते हैं, क्योंकि मुझे लगता है रशीद खान अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो इसीलिए इन्हीं को मैं ट्राई करने वाला हूँ। फिर भी अगर आप चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। कुल मिला के अच्छी खासी टीम है, लेकिन थोड़ी रिस्की भी है, तो इस टीम को मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीगों के लिए सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूंगा। इस टीम का कैप्टन मैं रिद्धिमान शाह को बना रहा हूं, क्योंकि दोस्तों अच्छी बैटिंग कर रहे हैं, कम से कम तीस पैंतीस चालीस रन बना लेते हैं तो भी आपको काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं, तो इसीलिए इनको कैप्टन। और ए सिंह जैसे कि मैंने बताया तीन ही मैच खेले, लेकिन तीनों मैचेस में काफ़ी अच्छे स्ट्राइक रेट से थर्टी प्लस ही रन बनाए, तो यहाँ पर ये थर्टी प्लस रन भी बना देते या फिर अगर हो सकता है कल बड़ा भी स्कोर बना दे तो काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। फिर भी अगर आप चेंज करना चाहें तो ज़रूर कर सकते हैं। फिर से बता दूँ, इस टीम को ग्रैंड लीग या बड़ी लीगों के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ ना ही करें तो बेटर रहेगा। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और आठवीं टीम किस तरह से बनाई है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ।
आठवीं टीम की बात करूँ तो फिर से रिद्धिमान शाह, हेनरिक क्लासेन और ए सिंह, मतलब इनको फिर से एक टीम में मैं ज़रूर ले लूँगा। उसके बाद डेविड मिलर, अभिषेक शर्मा, शुभमन गिल, अब्दुल समद, चार बैट्समैन रहेंगे। विजय शंकर, मार्करम और हार्दिक पांड्या तीन ऑलराउंडर रहेंगे। और गेंदबाजी में भी चेंज कर रहा हूँ, मयंक मार्कंडे को रखूंगा क्योंकि इन्होंने भी अच्छी खासी गेंदबाजी की और विकेटें निकाली है, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं, इनको अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। इस टीम का कैप्टन मैं अब्दुल समद को बनाऊंगा, तो वही शुभमन गिल को इनका वाइस कैप्टन बनाऊंगा, क्योंकि दोस्तों शुभमन गिल को ऑलरेडी मैं कहीं ना कहीं कैप्टन बना चुका हूँ, तो यहाँ पर आप इनको वाइस कैप्टन बनाते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन अब्दुल समद अगर कुछ अच्छा कर जाते हैं ना दोस्तों, तो शायद ही कोई इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन लगाएगा, और मैंने तो यहाँ पर सीधे उनको कैप्टन लगा दिया है, जिससे अगर ये सच में अच्छा परफॉर्मेंस कर जाते हैं, इनको अगर ऊपर आने का चांस मिलता है तो काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो इसीलिए काफ़ी फ़ायदा करा के देंगे अगर इनको आप कैप्टन बनाते हैं तो। फिर भी इस टीम को मैं ग्रैंड लीग या बड़ी लीगों के लिए सजेस्ट करूँगा, स्मॉल लीग के लिए इस टीम को भी सजेस्ट नहीं करूँगा। कुल मिला के आपको ग्रैंड लीग या बड़ी लीग ज़रूर लगाएगा, हो सकता है आपके यहाँ पर पैसे भी लॉस हो, लेकिन दोस्तों जीतना है तो कहीं ना कहीं रिस्क लेना ज़रूरी है और वही रिस्क मैं आपको यहाँ पर लेने को कह रहा हूँ। इस टीम को भी क्लोज करते हैं, नौवीं टीम दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है, जो कि काफ़ी अच्छी बनी है। इसके बाद नौवीं टीम पर क्लिक करता हूँ, रिद्धिमान शाह और हेनरिक क्लासेन फिर से दो ही बैट कीपर मेरे पास रहेंगे। डेविड मिलर, राहुल त्रिपाठी, अभिषेक शर्मा, शुभमन गिल, चार अच्छे खासे बैट्समैन रहेंगे। विजय शंकर, एडम मार्करम, हार्दिक पांड्या और इसके बाद मोहित शर्मा और टी नटराजन दो गेंदबाज रहेंगे। तो कुल मिला के मेरे पास चार बल्लेबाज काफ़ी बढ़िया है, तीन ऑलराउंडर काफ़ी बढ़िया है, दो गेंदबाज काफ़ी बढ़िया है, दो कीपर काफ़ी बढ़िया है, मतलब फुल प्रूफ अच्छी खासी बल्लेबाजी, अब आपकी जगह अच्छी खासी टीम बनी है। लेकिन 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 दोस्तों मैंने यहाँ पर एक रिस्क वापस लिया है। जी हाँ दोस्तों, राहुल त्रिपाठी का परफॉर्मेंस कुछ भी खास नहीं है, फिर भी मैं इनके साथ कैप्टन के लिए जाऊंगा क्योंकि आप सबको पता है किस तरह के बल्लेबाजी है, बल्लेबाज है और किस तरह से बल्लेबाजी कर सकता है। हो सकता है कल इनके बल्ले से ज़्यादा रन निकले और आपको ज़्यादा फायदा करा के दे, इसीलिए इनको कैप्टन और हेनरिक क्लासेन को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों ये भी ये भी काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर रहे हैं और अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से खेल सकते हैं, तो इसीलिए इनको भी कहीं ना कहीं कैप्टन या वाइस कैप्टन मैंने बनाऊंगा और बनाया भी है। कुल मिला के यहाँ पर थोड़ा रिस्की कैप्टन ज़रूर है, लेकिन फिर भी टीम तो काफ़ी अच्छी है। अगर ग्रैंड लीग या बड़ी लीगों के लिए यूज़ करना ही करना है, लेकिन स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना है नहीं करना है मैं आप पर छोड़ता हूँ। कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम है, इसे भी क्लोज करते हैं और दसवीं और आखिरी टीम दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। दसवीं टीम की बात करूँ, साहा, क्लासेन और फिलिप्स तीनों को फिर से साथ में ले रहा हूँ। डेविड मिलर, अभिषेक शर्मा, शुभमन गिल और अब्दुल समद चार अच्छे खासे बैट्समैन मेरे पास रहने वाले। मरक्रम और हार्दिक पांड्या दो अच्छे खासे ऑलराउंडर रहेंगे, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छा कर सकते हैं। और भुवनेश्वर कुमार और अब एन अहमद इन दोनों को इस टीम में लूँगा एज अ गेंदबाज। कुल मिला के काफ़ी अच्छी टीम है दोस्तों। मैं वो सभी ऑप्शन आपको यहाँ पर ट्राई करके दिखा देता हूँ जिससे आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर अच्छी, आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं, क्योंकि वो मेरा मोटिव एक ही है कि मुझे आपको ग्रैंड लीग जितानी है और इसीलिए मैं काफ़ी ज़्यादा रिस्की भी टीमें आपको देखता हूँ, काफ़ी सेफ भी टीमें देता हूँ, जिससे आपको ज़रूर आप कहीं ना कहीं ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग ज़रूर कर सकते हैं। इसके अलावा इस टीम के कैप्टन मैं जी फिलिप्स को बनाऊंगा और एन अहमद को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। पता है दोस्तों दोनों काफ़ी ज़्यादा रिस्की है, लेकिन अगर दोनों अगर अच्छा खेल जाते हैं ना दोस्तों तो आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता। तो इसीलिए मैंने थोड़ा रिस्की लेकिन थोड़ा अलग फैसला किया है एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन का। लेकिन फिर भी अगर आप चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। और ऑफकोर्स आपको ये टीम भी मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीगों के लिए सजेस्ट करूँगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगा। फिर भी अगर आप ना भी यूज़ करना चाहें तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन यूज़ करेंगे तो जीतने के भी चांसेस रहेंगे दोस्तों, क्योंकि थोड़ा अटपटा सा डिसीजन अगर लेते हैं तो जीतने के चांसेस भी उतने बढ़ जाते हैं। फिर भी अगर आप चेंजेस करके भी यूज़ करना चाहें तो ज़रूर कर सकते हैं। और इतना ही नहीं दोस्तों, मैं तो कहूँगा कि मेरी हर टीम में आप एक या दो चेंजेस ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि सभी के सभी अगर सेम टीम में लगाएंगे तो सबका जीतना तो पॉसिबल नहीं है, जीतेंगे तो कुछ ही लोग। तो इसीलिए कुछ ना कुछ चेंजेस कीजिए ताकि आपके सभी की टीम सेम ना पड़े। तो काफ़ी I hope आपको मेरी सभी दस टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। और अगर पसंद आया तो प्लीज़ प्लीज़ इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है ना दोस्तों तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो मैं आप तक पहुँचा पहुँचाता रहूँ और आपको अच्छी से अर्निंग कराता रहूँ। तो I hope आप ज़रूर लाइक करेंगे। आ, साथ ही साथ टेलीग्राम के लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ दोस्तों, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं प्लेइंग इलेवन में तो वो भी मैं आपको बताता हूँ। वहाँ पे दो तीन और टीमों के स्क्रीनशॉट भी वहाँ पर शेयर करता हूँ और साथ ही साथ टेलीग्राम के लिंक भी पर मैं सब्सटीट्यूट कौन है उसके भी स्क्रीनशॉट वहाँ पे शेयर करता हूँ, जिससे आपको और भी ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। तो अभी के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you और गुड बाय।